नमस्कार, मेरा नाम है नमिता प्रकाश। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक मज़ेदार सी कहानी। इस कहानी का नाम है कहीं संतला ना आ जाए। संतला एक महिला है और इस कहानी को लिखा है मनोहर चमोली मनु जी ने, जो कि हिंदी में बाल साहित्य में बहुत सारा काम कर रहे हैं, बहुत बढ़िया कहानियाँ लिखते हैं। तो ये कहानी भी उनकी लिखी हुई मेरी पसंद की है, तो आज मैं आपको सुनाती हूँ। कहानी कुछ इस तरह है। खट खट खट, दरवाज़ा खोलो। ये संतला की आवाज़ थी। संतला बहुत गुस्से में थी। एक हाथ में लोहे का चिमटा, दूसरे में लालटेन। दरवाज़ा खुला। संतला सीधे रसोई में पहुँच गई। क्या पक रहा है ये देखने आई हूँ। मैं खुशबू से ही अपने मुर्गे को पहचान लूँगी। संतला ने चिमटे से कढ़ाई के ऊपर जो ढक्कन रखा था वो उठाया। कढ़ाई में झांका। सर्दियों के दिन थे। पहाड़ का जागना और सोना सूरज के साथ साथ होता है। सूरज उगता है, लोग उठ जाते हैं। सूरज ढलने लगता है तो लोग सोने लगते हैं। अब पहाड़ों में सूरज उगता देर से है और ढलता जल्दी है, यानी उन लोगों के जो पहाड़ी लोग होते हैं उनके दिन छोटे होते हैं। शाम होने से पहले लोग घर लौटना चाहते हैं। कड़ाके की ठंड पड़ रही थी। खाना भी जल्दी पका लिया और खा लिया जाता है। सब घरों में लगभग एक ही समय पर भोजन पकता है। दड़बे से मुर्गा गायब है, जरूर किसी की रसोई में पक रहा है, किसी ने चुरा लिया है, मैं ढूंढ लूँगी। संतला अब पड़ोस के घर का दरवाजा थपथपा रही थी। वो जिस घर से बाहर निकलती कोई बच्चा उसके साथ हो लेता। तनवीर, मुसद्दी, सलमा, थापला, बिट्टू, नीटू, मालती सब पीछे पीछे चलने लगे। लालटेन की रोशनी में संतला इंजन और बच्चे रेल के डिब्बे की तरह लग रहे थे। अब ये रेलगाड़ी गांव की पगडंडियों पर चल रही थी, कभी इसके घर कभी उसके घर। रेल कभी सीटू लुहार के यहाँ जाती, कभी मियाँ मुरादाबादी के यहाँ। सतनाम कुमार और पंडित रामदयाल के घर के रास्ते पर भी थी, क्योंकि रसोई तो सबके घर में होती है, खाना तो सभी के घर में पकता है। और संतला संतला तो बस ये ढूंढ रही थी कि उसके मुर्गे को चुराकर किसने पकाया है। संतला इस गुस्से में ये भी भूल गई थी कि गांव में कई परिवार ऐसे हैं, कई घर ऐसे हैं जहां मांस नहीं पकता। बस वो तो चिमटा लहराते हुए कहे जा रही थी, मेरा मुर्गा किसी की तो रसोई में पक रहा है, मैं उसको आज ढूंढ कर ही रहूंगी। तभी पीछे से एक आवाज आई, मां जी मुर्गा मिल गया।
जंगली बिल्ली के डर से आप ही के कमरे में पलंग के नीचे छुपा हुआ था। <laughs> फिर क्या था? संतला ने बच्चों को घूरा और कहा, मेरे पीछे क्या चल रहे हो? चलो भागो ऐसे घर पहुंचो, सर्दी हो रही है। इस दिन के बाद संतला कभी किसी के घर पर ठकठकाने नहीं पहुँची। पर हाँ ये किस्सा उन, उस इलाके में कई दिनों तक घूमता रहा, कई दिनों तक लोग मज़े लेते रहे। बल्कि आज भी कई घरों में खाना पकाते समय हँसी हँसी में लोग कहते हैं, दरवाज़ा बंद कर लो, कहीं संतला ना आ जाए। तो ये थी कहानी मनोहर चमोली मनु जी की लिखी हुई, कहीं संतला ना आ जाए।